हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि फ़ोनपे का स्कैनर कैसे डाउनलोड किया जाता है और फ़ोनपे के स्कैनर से पैसा को कैसे भेजा जाता है। तो आपको यही इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ। यहाँ पर आपको देखिए बगल में हिस्ट्री का ऑप्शन दिखेगा, उसके बगल आपको होम का ऑप्शन दिखेगा। तो आपको होम के ऑप्शन पर पहले क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कोने पर आपको एक लोगो दिखेगा, जहाँ पर लिखा है ऐड एड्रेस। तो आपको लोगो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा है कि रिसीव मनी। यहाँ पर मुझे पेटीएम का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, भीम यूपीआई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, या आपके फ़ोन में कुछ भी नहीं दिखाई देता होगा। तो आपको रिसीव मनी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैंने यूपीआई आईडी को अपने ब्लर कर दिया है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा है शेयर क्यूआर, आपको शेयर क्यूआर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप जहाँ भी भेजना चाहते हैं वहाँ भी आप इस qr code को भेज सकते हैं। यहाँ पर मैं अगर व्हाट्सएप के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ, उस पर मैं किसी को भी भेज सकता हूँ। अब आपको मैं ये बता देता हूँ इसे डाउनलोड कैसे किया जाता है। आपको इस डाउनलोड क्यूआर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है या आपका क्यूआर डाउनलोड हो जाएगा। तो प्राइवेसी पॉलिसी के लिए मैंने कुछ यहाँ पर आईडी को अपने ब्लर कर दिया है। अब मैं आपको इस क्यूआर से मनी को सेंड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर लिखा है कि यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा स्कैन करने का, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं गैलरी के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ जहाँ भी आपने स्कैनर को डाउनलोड किया है उस पर आपको क्लिक कर देना है उस स्कैनर के ऑप्शन पर। मैं यहाँ पर एक स्कैनर मेरे पास है किसी का, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ जो कि मेरा ही स्कैनर है। अब मैं इस पर अपना अमाउंट डाल देता हूँ। बस आपको प्रोसेस टू पे के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, आपका मनी सेंड हो जाएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना।